Hello friends, R P publishing house में आप सभी का स्वागत है। हमारे द्वारा बनाए गए वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी से Infrared System के बारे में जानकारी साझा करूंगा। Infrared system classroom amplification device का एक पार्ट है और मेरे द्वारा पूर्व में hardware system, loop induction system और Classroom Amplification Device पर वीडियो बनाया गया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। आप वहां से classroom amplification device, hardware system और लूप इंडक्शन सिस्टम के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं Infrared System क्या है। तो इनफ्रारेड प्रणाली जो है वो ध्वनि को प्रकाश तरंग के रूप में जो है संचालित जो है करती है। तो यहाँ पे जो आपका ध्वनि है वो प्रकाश तरंग के रूप में संचालित की जाती है और जैसा कि हम जानते हैं कि जो प्रकाश तरंग है वो मानव के लिए हानिकारक होता है, ठीक। और ये जो आपके प्रकाश तरंग है ये मानव के जो आँख जो है इस प्रकाश तरंग को देख नहीं सकता है। और ये जो Infrared System है इसमें एक विशेष प्रकार के ट्रांसमीटर का प्रयोग किया जाता है जो आवाज़ को पिकअप करके सिग्नल को अदृश्य जो प्रकाश तरंग के रूप में जो परिवर्तित कर देता है और उसे परिवर्तित करके भेजता है। तो ये चीज़ें। अब श्रोता के पास क्या है कि अपना व्यक्तिगत जो है तार रहित रिसीवर होता है और इस रिसीवर में एक जो है फोटो डिटेक्टर जो है डायोड होता है जो कि Infrared System को जो है ग्रहण करता है और उससे जो है आवाज़ में परिवर्तित कर देता है, जिससे कि जो है आपका श्रोता रिसीवर को आने से जो अब जिसके जो उसके पास श्रवण यंत्र है उस श्रवण यंत्र के प्रयोग करता है और उस श्रवण यंत्र के माध्यम से वो आवाज़ को सुनता है, लेकिन उसे अपने श्रवण यंत्र में जो है टी पोजीशन पर रखना होगा, ठीक। और उसमें एक एडाप्टर भी लगाना होगा, तब वो जाकर वो प्रकाश जो तरंग है वो ध्वनि को जो है परिवर्तित करेगा और फिर वो जो है वो सुन पाएगा। तो इस तरीके से जो है आपका Infrared System जो है काम करता है। तो इसमें मेन जो मुख्य जो बात है वो है कि ध्वनि को प्रकाश तरंग के रूप में परिवर्तित किया जाता है, ठीक। दूसरा है कि एक विशेष प्रकार के इसमें ट्रांसमीटर का प्रयोग किया जाता है जो आवाज़ को क्या करता है, पिकअप करके जो अदृश्य प्रकाश तरंग के रूप में परिवर्तित कर देता है और सिग्नल के रूप में भेजता है। ये जो है दूसरी बात है। तीसरा जो बात ये है कि रिसीवर में जो है फोटो डिटेक्टर डायोड होता है, ठीक, रिसीवर के अंदर, और वो क्या करता है कि उस वो जो है आवाज़ के रूप में आपके जो प्रकाश तरंग हो उसको आवाज़ के रूप में परिवर्तित कर देता है। और जो व्यक्तिगत श्रवण यंत्र है जो बालक के द्वारा या व्यक्ति के द्वारा जो लगाया गया उसको टिप स्थिति पर रखना होता है और उसे एक एडाप्टर का प्रयोग करना होता है। तो इस प्रकार से जो है ये आपका Infrared System है। अगर Infrared System की अगर हम जो एडवांटेज की अगर हम बात करें तो ये है पास के कमरे में हस्तक्षेप नहीं होता है। ठीक है, मतलब कि हम देखे थे कि लूप इंडक्शन सिस्टम में एक जो है लिमिटेशन था कि जहाँ भी हम लूप इंडक्शन सिस्टम लगाएं उसके बगल वाले क्लासरूम में हम लूप इंडक्शन सिस्टम नहीं लगा सकते हैं, हम एक रूम को छोड़ के ही लगाएंगे। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है कि इसमें जो है हम कंटिन्यूटी के साथ क्लासरूम में लगा सकते हैं, एक तरफा हम लगा सकते हैं, हम एक रूम को छोड़ के दूसरे रूम में इस तरह से नहीं लगा सकते हैं। लेकिन लूप इंडक्शन में ऐसा है, लेकिन Infrared System में ऐसा नहीं है। उसके बाद अगर हम देखें आवृत्ति परिवर्तन के द्वारा भी जो है इसमें बाधा नहीं होता है। जैसे लूप इंडक्शन सिस्टम में था कि स्पाइल ओवर हो जा रहा था, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें स्पाइल ओवर की समस्या नहीं होती है। ठीक, उसके बाद अगर हम देखें इसके साथ साथ श्रवण यंत्र का प्रयोग भी किया जा सकता है। मतलब कि हर बच्चे के पास अपना एक व्यक्तिगत श्रवण यंत्र होता है और वो अपना श्रवण यंत्र का प्रयोग करता है। अगर अगला हम इसका एडवांटेज देखें तो आवाज़ संकेतक का अनुपात इसमें अच्छा माना जाता है। ठीक है, और इसमें जो है बैठने की कोई बाध्यता नहीं होती है। जैसे कि Hard-Wire System में था कि मोबिलिटी प्रभावित हो जाता है, लेकिन इसमें मोबिलिटी प्रभावित नहीं होता है। अगर हम इसके लिमिटेशंस की बात करें तो यह खर्चीला होता है। ठीक, दूसरा, किसी खुला वातावरण में प्रयोग नहीं किया जा सकता है क्योंकि सूर्य के प्रकाश से जो है प्रभावित हो सकता है, क्योंकि ये भी एक प्रकाश तरंग के रूप में होता है, जैसा कि हम लोगों ने देखा था। ठीक, इसके अलावा अगर हम देखें तो कह रहा है कि अवरक्त प्रकाश सिर्फ सीधी रेखा में चलती है, अतः यदि बीच में कोई रुकावट आ आ गई तो रिसीवर तक नहीं पहुंच पाएगी, इसलिए कक्षा अवरोधक मुक्त होना चाहिए, अवरोध मुक्त होना चाहिए। मतलब कि जो भी आपका वेव है उसमें इस प्रकार की चीज़ें नहीं होना चाहिए। ठीक, क्योंकि आपका इसमें प्रकाश तरंग है वो सीधी डायरेक्शन में जाता है, तो जो आपके क्लासरूम है वो बाधा मुक्त होना चाहिए, बैरियर फ्री होना चाहिए, तब जो है आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो ये आपका जो है Infrared System था। तो हम लोगों ने Infrared System के बारे में देखा और उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज का देखा। ठीक, तो ये जो है एग्ज़ाम में इस प्रकार के प्रश्न आपके पूछे जाते हैं Infrared System के बारे में। तो मैं आशा करता हूँ कि मेरे द्वारा बनाया गया वीडियो।